यहां पर आपको एक special case बता रहा हूँ ठीक है question देखो क्या दिया आपको d cube y upon dx cube plus 4 d upon dx equals to sin 2x देखो यहां पर आप जो देखो क्या होगा तुमाले आपके this is what d cube तो यहां तुमालेगा दिखो प्लस यहां तुमालेगा 4 d और यहां तुमालेगा sin 2x ओके अब देखो यहां पर sin 2x दिया हूँ यहां बता आप पहले क्या करोगी d common निकालो that is 1 upon d यहां पर देखो d square plus 4 यहां पर देखो sin that is 2x लिख दिया अब ध्यान से देखो यहां पर तुमालेगा पास 2 दिया हूँ और यह बता तुमालेगा कैसे 4 से cancel हो जाएगा तो देखो तुमालेगा हो जागा यह 1 upon 0 तो यही आप इस special case है जब भी आपके पास denominator पर 0 होगा तो उस समय क्या करना आप तुमालेटर को एक बार differentiate करना with respect to x दो करना कैसा होते हैं जिसके respect में उसका डिफ्रेंशेट करना पर यहां पर रख लो x हो गया तो यहाँ पर देखो तो मैं क्या क्या को बन पॉन इसका differentiation बताओ कितना होगा दिस इस 3D square प्लस 4 हो गया अब यहां पर रखो जब को दियाँ था तो आप इसका आप सॉल कर सकते हूं ठीक है बताओ मैंने क्या किया जो आपको डिफ्रेंशेट कर लिए और उस x को अमें कहा राका यहां पर लग दिया तो this is 1 upon 3d square plus 4 into sin 2 x अब इसो solve करो,This is x ठीक है, यहां बता तुमें कहा यहां पर 3 यहां बता तुमें d square में कहा यहां था माइनस 4,फे प्लस 4 ठीक है यहां बता था कहा लिखो गया पर पहे, sin 2x लिखोगे अब इसो solve कर लो, it's very simple, ठीक है, तो यहां बताओ तो मैं कितना रहेगा, इसो solve कर लो, this is minus 12 plus 4, that is minus 8, this is x sin 2x upon 8, and this is my required answer, ठीक है?